चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं मार्केट जैसा मटर पनीर, जिसको खा करके आपके घर वाले उंगलियाँ ज़रूर चाटेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ शेफ नितेश और पूरी रेसिपी देखने के लिए हमारे वीडियो में बने रहे। हमारी वीडियो को देखे बिना स्किप किए, जिससे कि आप भी हमारी तरह बेहतरीन रेसिपी बना सके। दोस्तों, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके स्क्रीन पर एक रेड बटन आ रहा है, सब्सक्राइब, उस पर क्लिक कर लीजिए। उसके बगल में बेल आइकन है, उसमें क्लिक करके सिलेक्ट ऑल कर लीजिए, जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। चलिए तो स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। वेजिटेबल्स में हमें लगेगा दो प्याज, जिसे हमने स्लाइस काट लिया है, तीन टमाटर जिसका हम क्यूब काट लेंगे, एक छोटा अदरक का टुकड़ा जिसको हमने स्लाइस काट लिया है, दो हरी मिर्च जिसे हमने चॉप कर लिया है, लहसुन को हम होल ही रख रहे हैं। दोस्तों, इसको हमने बारीक चॉप इसलिए नहीं किया है क्योंकि इसको हम कुक करके प्यूरी बनाएँगे मार्केट जैसे। चलिए दोस्तों, अब गैस पे कुकर चढ़ा लेते हैं और इसमें हम सबसे पहले उबालेंगे मटर। दोस्तों, मार्केट में अभी सब्जियाँ बहुत अवेलेबल है, इसीलिए मैं फ्रेश मटर यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों, मटर हमारी अब ऊपर आ चुकी है, तो इसका मतलब ये कुक हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको निकाल देते हैं ठंडे पानी में, जिससे कि हमारी मटर ओवर कुक ना हो। और हाँ दोस्तों, इसको हरा रखने के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप थोड़ी सी शुगर भी डाल सकते हैं, जिससे इसका रंग चेंज नहीं होगा। चलिए दोस्तों, अब हम कढ़ाई चढ़ा लेते हैं और कढ़ाई में हम दो चम्मच वेजिटेबल ऑयल डाल लेंगे। चलिए दोस्तों, अब हम स्लाइस किया हुआ प्याज इसमें ऐड कर देते हैं। अब हम इसको हल्का सा भून लेंगे जब तक इसका कलर लाइट ना हो जाए, और एक बार लाइट हो जाएगा फिर हम ऐड कर देंगे इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। चलिए दोस्तों, इसको हम एक मिनट के लिए भून लेंगे जब तक कि हमारा लहसुन और अदरक का कच्चा पना चला ना जाए। तो चलिए अब हम इसमें मिला देते हैं क्यूब्स कटे हुए टमाटर। अब डाल लेते हैं इसमें एक टीस्पून नमक, जिससे कि हमारे टमाटर जल्दी से गल जाए। चलिए अब डाल लेते हैं इसमें एक कप पानी और इसे कवर करके अच्छे से हम गलने देंगे एक मिनट के लिए। ये देखिए दोस्तों, वेजिटेबल हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम इसको ठंडा करके प्यूरी बना लेंगे। चलिए दोस्तों, अब हम कढ़ाई चढ़ा लेते हैं और कढ़ाई में हम डालेंगे दो टीस्पून वेजिटेबल ऑयल, एक चौथाई टीस्पून जीरा और हम इसमें डाल लेंगे एक चम्मच बेसन। दोस्तों, बेसन हम इसलिए डाल रहे हैं जिससे कि हमारा जो करी है और मटर अलग अलग ना जाए, वो अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए। दोस्तों, बेसन को हम एक मिनट के लिए भून लेंगे जिससे कि इसका कच्चेपना चले जाए और भूनने से बेसन का स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है।
चलिए दोस्तों, अब हम इसमें मिला लेते हैं प्यूरी जो हमने अभी बनाई थी। इसको हम भुने हुए बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि हमारी ग्रेवी थोड़ी थिक भी हो जाएगी। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। और अब हम इसमें डाल लेंगे लगभग एक कप पानी, जिससे कि हमारे मसाले नीचे से जलेंगे नहीं। चलिए दोस्तों, अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए ढक के मीडियम फ्लेम में कुक कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हो चुकी है हमारी ग्रेवी रेडी। तो चलिए अब हम इसमें मिला देते हैं पनीर। पनीर दोस्तों मैंने 250 ग्राम लिया है और इसको मैंने छोटे क्यूब्स में काट लिया है। अगर आप पनीर को फ्राई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको फ्राई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि पनीर फ्राई हो गई थोड़ा सा हार्ड हो जाता है और मुझे पनीर सॉफ्ट ही पसंद है। और दोस्तों इसे हम जेंटली चलाना है, नहीं तो पनीर टूट सकता है। चलिए दोस्तों, अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं मटर। दोस्तों मटर तो हमने पहले ही कुक कर लिया है, तो इसलिए हमें इसको ज़्यादा पकाने की अब ज़रूरत नहीं है। चलिए दोस्तों, अब थोड़ी सी ग्रेवी बढ़ाने के लिए अब हम इसमें डाल देते हैं एक कप पानी। अब हम इसमें डाल लेंगे एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि इसका बहुत अच्छा कलर आएगा। आधा चम्मच गरम मसाला। लगभग एक चम्मच हमने कसूरी मेथी को भून लिया था और उसको हम हाथों से क्रश करके डाल लेंगे। और इसमें हम मिला लेते हैं चॉप किया हुआ हरा धनिया, एक टीस्पून नमक। चलिए दोस्तों, अब हम इसको कवर करके 30 सेकेंड्स के लिए और कुक कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हो गए हमारे मटर पनीर रेडी, वो भी मार्केट जैसे लग रहे हैं ना एकदम ज़बरदस्त। तो चलिए सर्व किया जाए। ये देखिए दोस्तों, लग रहे हैं ना एकदम ज़बरदस्त मटर पनीर। दोस्तों, अगर आप इस तरीके से मटर पनीर बनाएंगे तो आपके घर वाले और गेस्ट सबके सब आपसे बहुत इम्प्रेस होंगे। तो दोस्तों, जल्दी से बताइए आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी और हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, जिससे कि हम आप तक बेहतरीन रेसिपीज़ पहुंचाते रहे।